हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी लोग? आज मैं आपको सिर्फ एक ही बात बोलूंगा, BLACK LIVES MATTER. हर तरह की लाइफ मैटर करती है, ब्राउन लाइफ बिल्कुल मैटर करती है। मेरे India में तो बहुत सारी शेड्स पाई जाती हैं, ब्लैक भी, व्हीटिश भी, वाइट भी, मिल्की भी, ग्रे भी, हर तरह की शेड हमारे यहाँ पे पाई जाती है। बट मेजरली इंडियंस जो हैं वो ब्लैक शेड्स की तरफ ज्यादा टिल्टेड होते हैं। मजे की बात यह है कि ब्लैक स्किन कलर को लेके मेरे यहाँ धर्म ग्रंथों में जितना ज्यादा लिखा गया है, शायद दुनिया में उतना कहीं और ना लिखा गया हो। एक गाना तो आपने सुना होगा, यशोमती मैया से बोले नंदलाला, राधा क्यों गोरी मैं क्यों काला। बहुत मजेदार सॉन्ग है, आपको इसको यूट्यूब पे जाके पूरा सुनना, मजा आ जाएगा। लड़की थोड़ी सी भी अगर यहाँ पे काली हो, जिसे मेरे यहाँ पे कहा जाता है पक्के रंग की, तो माँ बाप को छोड़ो, रिश्तेदारों और पड़ोसियों को चिंता होने लगती है कि इसकी शादी होगी कि नहीं, उनकी रातों की नींद हराम हो जाती है भैया। और घरेलू नुस्खों की तो बात ही मत करें, बेसन के लेप में नींबू डाल के लगाओ तो आप गोरे हो जाओगे, शहद और दही के मिक्स करके लगाओ तो आप गोरे हो जाओगे। अरे भैया धूप में मत जाओ, आपकी स्किन काली पड़ जाएगी। इस तरह की बातें आपको यहाँ पे बहुत नॉर्मली सुनने को मिल जाती हैं। हालांकि एंशिएंट टाइम में ब्लैक ब्यूटी को लेके बहुत प्रेज किया गया है। इंडियन, अगर मैं धर्म ग्रंथों की बात करूं, इंडियन लिटरेचर की बात करूं, चाहे वो कालिदास हो, जयदेव हो या वत्सायन हो, सभी ने ब्लैक ब्यूटी की बहुत तारीफ की है। खैर प्रेजेंट टाइम की बात करते हैं। यूएसए में अफ्रीकन अमेरिकन को लेके जो रेशियल डिस्क्रिमिनेशन है वो किसी से छिपा नहीं है। बहुत बार वहां पे उनका ये बिहेवियर इतना ज्यादा विजिबल हो जाता है, जैसा कि इस बार हुआ जब एक पुलिस वाले ने एक ब्लैक अफ्रीकन अमेरिकन की गर्दन पे अपना घुटना रखा, उसको दबाए रखा, जिससे उसके दम घुटने से उसकी डेथ हो गई। पूरे यूएसए में गुस्सा है, Protest हो रहे हैं, लूट हो रही है, फोर्स का जबरदस्त यूज हो रहा है। सिर्फ यूएसए में ही नहीं, पूरी दुनिया में इसको लेके गुस्सा है और सबकी जुबान पे बस एक ही बात है, black lives matter. Indian celebrities कहां पीछे रहने वाले थे, उन्होंने भी ट्वीट पे ट्वीट करना स्टार्ट कर दिया, BLACK LIVES MATTER. अब यहां पे कुछ सवाल खड़े होते हैं दोस्तों। एक तो ये कि जब India में कुछ इस तरह का कुछ होता है तो कोई भी नहीं बोलता दलित लाइव्स मैटर, साधु lives matter, Kashmiri Pandit life matter, migrant lives matter, etcetera etcetera. दूसरा ये कि इन सेलिब्रिटीज के अंदर वाला इंसान तभी जागता है जब India से बाहर ऐसा कुछ हो रहा हो, ऐसा कुछ लोगों का मानना है।
अब मजे की बात यह है कि BLACK LIVES MATTER का ट्वीट करने वाली सेलिब्रिटीज फेयरनेस क्रीम की फुल ऑन पब्लिसिटी करते हैं। जब आप एडवर्टीजमेंट में एक डार्क स्किन गर्ल को अंडर कॉन्फिडेंट और अगली शो करते हो तो आपको BLACK LIVES MATTER कहने का कोई हक नहीं है, एक सेक्शन का यह मानना है। वहीं वही लड़की बाद में फेयर एंड लवली लगाने के बाद कॉन्फिडेंट भी नजर आती है, उसका जॉब इंटरव्यू भी क्लियर हो जाता है, उसकी अच्छी जॉब लग जाती है और इसके ऊपर उसको एक हैंडसम लड़का रिश्ते के लिए भी मिल जाता है। कंगना रनावत ने भी रिसेंटली एक इंटरव्यू में कहा कि उन सेलिब्रिटीज को BLACK LIVES MATTER कहने का कोई हक नहीं है जो फेयरनेस ब्यूटी क्रीम्स की प्रोडक्ट्स की एडवर्टीजमेंट करते हैं। यह बात सिर्फ BLACK LIVES MATTER की नहीं है, बात है आवाज उठाने की। जब भी India में कुछ ऐसा होता है, चाहे वो किसी पर्टिकुलर सेक्शन को लेके हो, पर्टिकुलर रिलीजन को लेके हो, पर्टिकुलर कास्ट को लेके हो या पर्टिकुलर सेक्शन ऑफ वर्कर्स को लेके लेके हो, ये सेलिब्रिटीज उस टाइम पे चुप हो जाते हैं। सिर्फ कुछ ही सेलिब्रिटी ऐसे हैं जो उस टाइम पे अपनी आवाज उठाते हैं। आपको क्या लगता है ऐसा क्यों है? क्या इन सेलिब्रिटीज को अपनी सिक्योरिटी का डर है या अपने स्टेटस का डर है या उनको यह डर है कि उनका फैन बेस जो है वो चला जाएगा? ऐसा बहुत सारे रीजन हो सकते हैं। तो दोस्तों, मैं जानना चाहता हूं कि आपको क्यों लगता है कि ऐसा है। आप मुझे जरूर बताएं। आप जो बताओगे वो बहुत मैटर करता है। सिर्फ ब्लैक लाइफ मैटर नहीं करता, आपका ओपिनियन ऑल्सो मैटर्स। सभी तरह की दोस्तों लाइफ मैटर करती हैं, ब्लैक लाइफ्स भी मैटर करती है, व्हाइट लाइफ्स भी मैटर करती है, लेकिन डिस्क्रिमिनेशन जहां पे होता है उसको दूर करने के लिए हमें आवाज उठानी चाहिए, चाहे वो कास्ट बेस्ड हो, चाहे वो रिलीजन बेस्ड हो, चाहे वो स्किन कलर बेस्ड हो, चाहे वो जेंडर बेस्ड हो, चाहे वो एज बेस्ड हो, रीजन बेस्ड हो, जो जिस तरह का भी डिस्क्रिमिनेशन होता है वो हर तरह का डिस्क्रिमिनेशन दूर होना चाहिए ताकि पूरी सोसाइटी इक्वल हो सके, हर कोई खुशी से रह सके, मिलजुल के रह सके। That is my opinion. तो दोस्तों, आप इस बारे में क्या सोचते हैं मुझे जरूर बताएं।